वृद्धि शुक्र से जुड़े हुए हैं, इसीलिए आपको ये उपाय तो जरूर करना चाहिए। देखिए, इस वीडियो में हम आपको दो उपाय बताएंगे। दोनों ही उपाय बहुत ही सरल हैं और हर कोई कर सकता है। सबसे पहला उपाय ये है कि आज के दिन आप क्या करें, बाजार से आप दही खरीद करके लेके आएं और उस दही को आप किसी भी स्टील की कटोरी में निकाल दें। अब आप क्या करेंगे, उस दही की कटोरी में आप अपने आप को स्वयं को उस दही की कटोरी में देखें और आप ये प्रार्थना करें कि मेरे जीवन से शुक्र से जुड़े जो भी संबंधित दोष हैं वो दूर हो जाए। ओम शुम शुक्राय नमः, इस मंत्र का आपको कम से कम 11 बार जाप करना है और उस दही के अंदर आप अपने आप को देखें। अब आपको क्या करना है, इस दही को वापस आप थैली में बांध दें और साथ में कुछ रोटी ले लें, क्योंकि ये जो दही है ये आपको किसी को दान करना है। तो ध्यान रखें, आप किसी भी गरीब ज़रूरतमंद व्यक्ति को ये दही का दान कर दें, लेकिन साथ ही साथ दो रोटी भी दे दें ताकि वो इसे आसानी से ले ले और इसे ग्रहण कर ले। तो आज के दिन आपको ये सफ़ेद दही, आपकी परछाई वाला दही आपको किसी भी गरीब व्यक्ति को दान कर देना चाहिए। अब दूसरा उपाय ये है कि आज के दिन आपको प्रदोष काल में, यानी कि आज ही के दिन रात्रि में सूर्यास्त से 45 मिनट पूर्व और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद तक, यानी कि ये डेढ़ घंटे के समय में आपको प्रदोष काल के समय भगवान शिव के मंदिर में जाना है और भगवान शिव के ऊपर सबसे पहले एक लोटा जल अर्पित करेंगे और उसके बाद आपको दही अर्पित करना है। भगवान शिव के ऊपर दही रखना है। ध्यान रखिए, अगर ये उपाय पुरुष कर रहे हैं तो दही को अपने हाथों से मलें, अगर स्त्रियां कर रही हैं तो, तो केवल आपको दही अर्पित कर देना है और आपको आपके जीवन में शुक्र ग्रह से जुड़े जो भी दोष हैं उन्हें दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है। ध्यान रखिए, दही जो होगा वो ताज़ा दही होगा तो बहुत ही अच्छी बात है। तो इस प्रकार से आपको उपाय करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आपको दही अर्पित करना है। दही अर्पित करने के बाद भी आपको एक लोटा जल वापस से भगवान शिव के ऊपर अर्पित।